Good morning eleventh class. Last video में हमने वर्गीकरण के बारे में बात की थी, तो उसमें हमने पढ़ा था कि वर्गीकरण को कोशिका की संख्या के आधार पर कैसे डिवाइड किया गया था। तो दो भागों में, वो था प्रोटोजोआ और दूसरा है मेटाजोआ। अब हम बात कर रहे हैं शरीर की संगठन स्तर के आधार पर, ठीक है। शरीर के संगठन स्तर के आधार पर जीवों को चार भागों में बांटा गया है। पहला है जीव द्रव्य स्तर। इसके अंदर क्या होता है कि जब जंतु का शरीर है वो जीव द्रव्य की बूंद के समान होता है। कैसा होता है? जीव द्रव्य की बूंद के समान होता है और जंतुओं में श्रम विभाजन नहीं पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा प्रोटोजोआ के सदस्य। सेकंड बात करते हैं कोशिकीय स्तर की। तो इसके अंदर जो जंतुओं का शरीर है वो कोशिकाओं से बना होता है, जिनके अंदर श्रम विभाजन नहीं पाया जाता है या बहुत ही कम विकसित होता है, ठीक है। इनके अंदर तंत्रिका कोशिकाएं अनुपस्थित होती है। एग्जाम्पल हो जाएगा पोरीफेरा, ठीक है, या स्पॉन्ज। फिर बात करते हैं तीसरा उत्तक स्तर। तो जंतुओं का शरीर किसका बना होता है? उत्तकों से बना होता है। इनके अंदर श्रम विभाजन विकसित होता है। एग्जाम्पल हो जाएगा सेलेंट्रेटा। और चौथा है अंग स्तर, अंग तंत्र स्तर। इसमें शरीर अंग से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक है। तो अंग तंत्र से मिलकर बना हुआ होता है। और ये कहाँ से कहाँ तक होता है? प्लेटी हेलमिन्थीस से लेकर इकाइनोडर्मेटा तक के सारे अकशेरुकी यानी नॉन कॉर्डेट, जबकि सारे कशेरुकी के अंदर भी यही अंग तंत्र स्तर पाया जाता है, ठीक है। एक बार वापस देख लेते हैं कि शरीर संगठन का स्तर के आधार पर जीवों को हमने चार भागों में बांटा। पहला है जीव द्रव्य स्तर, ये कहता है कि जीवों का शरीर जीव द्रव्य की बूंद के समान होता है। एग्जाम्पल हो जाएगा प्रोटोजोआ। दूसरे बात करते हैं तो वो कोशिकीय, तो इनके अनुसार जीवों का शरीर कोशिका से बना होता है। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा पॉरीफेरा। उत्तक स्तर की बात करते हैं तो इनके अनुसार शरीर है जो उत्तकों से बना हुआ होता है, जिनके अंदर श्रम विभाजन विकसित होता है। एग्जाम्पल हो जाएगा सिलेंट्रेटा। और लास्ट है वो है अंग तंत्र स्तर। इनके अनुसार शरीर जो है वो अंग तंत्र से मिलकर बना हुआ होता है। इनका एग्जाम्पल जैसे नॉन कॉर्डेट है वो है प्लेटी हेलमिन्थीस से लेकर इकाइनोडर्मेटा और सारे कॉर्डेटा, ठीक है। तो ये था शरीर संगठन के आधार पर जीवों का वर्गीकरण, ठीक है। Thank you.